तो गाइस अगर मैं आपसे पूछूं माइनक्राफ्ट का सबसे ज़्यादा यूजलेस और कौन सा है तो आप क्या कहोगे? Obviously gold. ये इतना ज़्यादा यूजलेस है कि आप गोल्ड के पिकैक्स से खुद गोल्ड को ही नहीं तोड़ सकते और इसके टूल्स और आर्मर्स तो बनाने से पहले टूट जाते हैं। और आप सोचिए क्या हो अगर आपका पूरा वर्ल्ड ही बना हो इस गोल्ड से, इसका मतलब आपके वर्ल्ड के सारे ट्रीज, वुड, स्टोन और सब कुछ गोल्ड के बने हो। सो, आज हम सर्वाइव करने की कोशिश करने वाले हैं इसी gold only world में। सो, वीडियो को अंत तक देखना जानने के लिए कि क्या हम सर्वाइव कर पाए hundred days in gold only world in Minecraft hardcore. लेकिन उससे पहले मैं आपको एक गुड न्यूज़ देना चाहूँगा। कल यूट्यूब हमारे घर आया और उसने हमें एक स्टैट दिखाया जिसके मुताबिक आप में से बस इलेवन पॉइंट थ्री परसेंट ने ही सब्सक्राइब किया, तो भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और आज का लाइक है मैं थ्री थाउजेंड लाइक, तो प्लीज़ जल्दी जल्दी कंप्लीट कर देना। अब चलिए वीडियो जल्दी करते हैं शुरू। सो डे वन को मैं स्पॉन हुआ था इस वर्ल्ड में और सारे जगह पे यहाँ पे बस गोल्ड ही गोल्ड दिख रहे थे और मैं सारे जगह को ऑब्जर्व कर रहा था और ये भाई यहाँ पे मस्ती कर रहा था, तो और क्या, मैं लगा दिया इसको एक फटका। और उसके बाद मैंने पीछे देखा और भाई पीछे घूम के मुझे क्या दिखा, एक विलेज। मतलब अपने सामने स्पॉन होते के साथ साथ मुझे एक विलेज मिल गया। तो हम गए जल्दी से जल्दी उस विलेज में लूटने के लिए। सो, हम लोग विलेज में अंदर जा ही रहे थे कि हमें क्या दिखा, एक रुइंड नेदर पोर्टल और एक आयरन गोलम। इसका मतलब हमें लूट भी मिलने वाली है और आयरन की कोई टेंशन भी नहीं होने वाली। सो, हम लोग बहुत ज़्यादा खुश हो गए और उसके बाद सामने एक ट्री था तो जल्दी जल्दी चले गए कुछ वुड माइन करने के लिए। सो, मैंने थोड़े बहुत लॉग माइन कर लिए एंड उसका एक क्राफ्टिंग टेबल बना लिया और मेरे पास कुछ हे बेल्स थे तो उसको जल्दी जल्दी वीट में कन्वर्ट किया एंड उसको फिर ब्रेड बना दिया। एंड उसके बाद मैंने एक वुडन पिकैक्स बना लिया क्योंकि मैं कॉबल स्टोन का पिकैक्स बनाने ही वाला हूँ तो एक ही वुडन पिकैक्स बनाना सही था। एंड उसके बाद मैंने अपना क्राफ्टिंग टेबल लिया एंड then चला गया विलेज को और एक्सप्लोर करने के लिए। सो, उसके बाद मुझे एक ब्लैकस्मिथ का घर मिल गया। तो पहले तो मैंने उसका ट्रेड चेक किया जो उतना अच्छा नहीं था, मगर उसके पास फर्नेस थे और मैं यहाँ पे बहुत बड़ा भिखारी था तो मैंने उसके फर्नेस भी कलेक्ट कर लिए। एंड then मैं उसके घर चला गया उसका चेस्ट चेक करने के लिए। एंड भाई उसकी चेस्ट में सारे परफेक्ट चीज़ रखे हुए थे, मतलब एक आयरन का हेलमेट, एक पिकैक्स, कुछ खाने, मतलब सब कुछ जो आपको चाहिए होंगे। सो, मैंने जल्दी जल्दी वो आयरन का हेलमेट पहन लिया और अब मैं थोड़ा बहुत प्रोटेक्टेड था और आयरन का पिकैक्स मिलने की वजह से अब मैं गोल्ड को भी माइन कर सकता था। तो मैंने जल्दी जल्दी बहुत सारे गोल्ड माइन कर लिए। सो, मैंने गोल्ड तो बहुत सारे माइन कर लिए थे, अब बाकी था कॉबलस्टोन, तो मैंने बहुत सारे कॉबलस्टोन भी माइन कर लिए जैसे कि मैं कॉबलस्टोन के टूल्स बना पाऊँ। सो, उसके बाद भाई के साथ मैंने कुछ ट्रेड की, उसको मैंने तीन ब्रेड दिए और उसके बदले मुझे उसने क्या दिया भाई, बहुत सारे वुड और बहुत सारे हेबल्स दे दिए। क्या पता ये पागल सा हो गया, लेकिन मेरा तो फ़ायदा हो गया। तो मैंने सब कुछ को कलेक्ट कर लिया, जल्दी जल्दी मैंने हेबल्स के बहुत सारे ब्रेड बना लिए एंड कुछ कॉबलस्टोन के फिर टूल्स बना लिए जैसे कि पिकैक्स, एक्स, स्वॉर्ड, सवल और बाकी सारे टूल्स। एंड then मैंने फर्नेस में मेरे गोल्ड को स्मेल्ट होने के लिए लगा दिया। एंड थोड़ी देर के बाद हमारे सारे गोल्ड स्मेल्ट हो गए थे, तो मैंने जल्दी जल्दी उन गोल्ड को लिया और गोल्ड के कुछ आर्मर बना लिए। और भाई ये मेरा पहला टाइम था गोल्ड का आर्मर बनाने का, क्योंकि इससे पहले तो मैंने गोल्ड का आर्मर कभी बनाया ही नहीं था। सो, मैंने भाई को सारे गोल्ड के आर्मर उसको दे दिए एंड then मैंने भी सारे गोल्ड के आर्मर पहन लिए। एंड then भाई अब इसके बाद हम थोड़े बहुत प्रोटेक्टेड हो गए थे मॉब से, क्योंकि अब हमें मॉब्स मार नहीं सकते थे। और एक गोल्ड का आर्मर आपके ऊपर अच्छा भी लगता है, मतलब आपको भप्पी लहरी की फीलिंग आती है। सो उसके बाद हम लोग चले गए थोड़े बहुत और एक्सप्लोरेशन करने के लिए। सो, मैंने अपना क्राफ्टिंग टेबल लिया एंड चला गया रूइन पोर्टल को लूटने के लिए।
तो हम लोग ने चेस्ट के लूट को चेक किया और भाई क्या ही ओपी लूट था। तो यहाँ पे बहुत सारे आर्मर थे, तो यहाँ पे आर्मर में इंचैनमेंट भी लगी हुई थी और बहुत सारे ऑब्सीडियन भी थे, मतलब एक ऑब्सीडियन था एंड कुछ यहाँ पे आयरन इनगट भी थे। तो मैंने जल्दी जल्दी सबको कलेक्ट कर लिया। Then मैंने गोल्ड ब्लॉक को भी माइन कर लिया एंड चला गया एक आयरन गोलम को मारने के लिए। सो मैंने आयरन गोलम को भी मार दिया एंड उससे मुझे कितने आयरन मिले भाई, चार आयरन। सो मतलब यहाँ पे आयरन की कमी होने नहीं वाली है क्योंकि यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन होते ही रहते हैं। सो, उसके बाद मुझे जितने आयरन के नगेट मिले थे उससे मैंने आयरन के इनगट बना लिए एंड then finally और एक आयरन का पिकैक्स बना लिया भाई के लिए। सो, उसके बाद मैंने उसको आयरन का पिकैक्स दे दिया एंड चला गया और थोड़े बहुत घर लूटने के लिए। एंड सामने मुझे एक क्लरिक का घर दिख गया था जो कि अपने घर से बहुत ज़्यादा खुश था, लेकिन मैंने उसका ब्रूइंग स्टैंड ही ले लिया। सो, उसके बाद मुझे एक मुर्गी दिखी जिसको मैंने मार दिया एंड सामने मुझे एक फेंस दिख गया जिसके अंदर एक घोड़ा था और एक शीप था और उसके ऑपोजिट में और एक फेंस था। और भाई मतलब ये फेंस बेस्ट था क्योंकि इसके सामने बहुत सारे ट्रीज भी थे, बहुत सारे घोड़े और बहुत सारे गाय भी थे। सो मैं फेंस के अंदर गया और सारे घोड़ों को मार दिया। एंड then जिसने भी ये फेंस को बनाया था भाई सामने में एक छेद रख दिया था, तो मैंने उस छेद को बंद कर दिया एंड चला गया थोड़ा बहुत और एक्सप्लोरेशन करने के लिए। सो मैं यहाँ पे थोड़े बहुत फेंस कलेक्ट कर रहा था और सामने मुझे क्या दिख गया, एक आयरन गोलम। और आपको तो पता ही है कि आयरन गोलम दिखने पे मैं क्या करता हूँ। सो मैं जल्दी से जल्दी आयरन गोलम के पास गया एंड उसको मार दिया। सो अब मेरे पास फाइनली बहुत सारे आयरन हो गए थे और इन सारे आयरन को लेके मैंने एक आयरन बकेट बना लिया। अब यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि मैंने बकेट क्यों बनाया। भाई बकेट की यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी लावा कलेक्ट करने के लिए क्योंकि मुझे एक कॉबलस्टोन जनरेटर बनाना था। सो फाइनली कॉबलस्टोन जनरेटर हो गया था कंप्लीट एंड मैं उसको माइन करने ही जा रहा था कि मुझे और एक आयरन गोलम दिख गया, तो मैंने उसको फिर से मार दिया एंड बहुत सारे कॉबलस्टोन कलेक्ट किए। एंड पूरे दिन माइन करने के बाद फाइनली हो चुकी थी रात, तो मैं सो गया आराम से। सो नेक्स्ट डे की सुबह को हमने एक शील्ड बना लिया, भाई को भी एक शील्ड दे दिया। अब चाहिए था हमें घर, तो हमने वो वाला घर ले लिया। भाई मतलब देखो ये फार्म वाला घर बहुत ज़्यादा ओपी है क्योंकि यहाँ पे ट्रीज भी है, यहाँ पे इन्फिनाइट सोर्स ऑफ वाटर भी है और फेंस में तो अब शीप भी स्पॉन हो चुके हैं, तो ये घर हमारे लिए बेस्ट होगा। और अब टेंशन बिल्कुल भी मत करो, इस विलेजर से हमने एक एमराल्ड के बदले ये घर खरीद लिया है। सो, उसके बाद मैंने कुछ जगह बनाई क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ चेस्ट रखनी थी क्योंकि अपने इन्वेंट्री में बहुत ज़्यादा फालतू के सामान भर गए थे, तो मैंने कुछ चेस्ट बनाए एंड सारे फालतू के सामान उस चेस्ट में रख दिए। सो, सारे सामान प्लेस करने के बाद हमें कुछ स्मेल्ट करने के लिए भी चाहिए था, तो मैंने यहाँ पे कुछ फर्नेस प्लेस कर दिए एंड हमें एक चाहिए था ट्री फार्म क्योंकि भाई अपने पास वुड की बहुत ज़्यादा कमी थी, तो मैं डायरेक्टली चला गया एक ट्री फार्म बनाने के लिए। सो, मैंने उसके बाद सारे के सारे डर्ट प्लेस कर दिए एंड सारे सैपलिंग भी प्लेस कर दिए एंड फाइनली अपना ट्री फार्म हो गया था रेडी। और अब रात भी हो रही थी तो मैं चला गया डायरेक्टली सोने के लिए। एंड मैं सोने के लिए जा ही रहा था कि मुझे सामने एक विलेजर दिख गया और इसे लग रहा था ये घर उसका है। भाई मैंने उसको मार के भगा दिया। और अब हमारे पास खाने की बहुत ज़्यादा कमी थी तो हम लोग चले गए और विलेज लूटने के लिए, जैसे कि हमें बहुत सारे हे बेल्स और कुछ एनिमल्स भी मिल जाए। एंड फाइनली थोड़ी देर के बाद हमें एक विलेज मिल भी गया।
सो हम लोग विलेज के अंदर जल्दी जल्दी चले गए और भाई ये विलेज बहुत ही ज़्यादा ओपी था क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग थे, मतलब आप खुद ही देख सकते हो। सो एक घर में मुझे स्मोकर मिल गया तो मैंने उसको भी कलेक्ट कर लिया। एंड then एक घर में मुझे एक चेस्ट मिल गया जिसमें बहुत सारे पोटैटो थे, तो भाई आलू की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी तो मैंने आलू भी कलेक्ट कर लिया। एंड then finally जो चीज़ के लिए हम लोग इस विलेज में आए थे जो कि था हेबेल्स, वो भी हमें मिल गया, तो सारे हेबेल्स को हमने कलेक्ट कर लिया। और हमें उस विलेज में एक आयरन गोलम भी मिल गया था, तो आप तो जानते हैं हमने उस आयरन गोलम के साथ क्या किया। एंड then finally हमने इस विलेज को लूट के कर दिया था साफ और देख सकते हैं आप इतने सारे चीज़ें हम लोगों ने इस विलेज से लूटी थी। तो भाई इस विलेज में और कुछ नहीं था, पूरा खोखला हो गया था, तो हम लोग थोड़े बहुत और एक्सप्लोरेशन के लिए चले गए। सो हम लोग जा तो रहे थे विलेज ढूंढने के लिए, लेकिन सामने हमें एक रुइंड नेदर पोर्टल मिल गया, तो ये अपने लिए बहुत ज़्यादा लकी चीज़ हो गई। तो हम लोग जल्दी जल्दी रुइंड पोर्टल का चेस्ट ओपन किया और उसमें था एक मेंडिंग का हेलमेट, मतलब समझ रहे हो यार, हेलमेट में भी मेल्टिंग। सो उसके बाद मैंने उसका गोल्ड ब्लॉक भी कलेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन पूरा गोल्ड ब्लॉक भाई लावा में गिर गया। एंड then हम लोग चले गए थोड़ा बहुत और एक्सप्लोरेशन करने के लिए एंड जब उसके थोड़ी देर में हमें मिल गया एक विलेज। तो भाई इस विलेज में भी बहुत सारे हेबेल्स और एक आयरन गोलम तो होने ही वाला था, तो हम लोग जल्दी जल्दी गए और फार्म से बहुत सारे पहले तो कैरेट और पोटैटो कलेक्ट कर लिए। एंड जैसे कि हमने सोचा था इस विलेज में भी एक आयरन गोलम था, तो आपको तो पता ही है उस आयरन गोलम का हमने क्या किया। सो फाइनली इस विलेज का हमने सारी चीज़ें लूट ली, जैसे कि हे बेल्स और बाकी थोड़े बेड और चेस्ट। एंड then चले गए हम लोग अपने घर। और घर जाते समय हमें एक लावा पॉन्ड मिल गया, तो हमने सोचा क्यों ना एक नेदर पोर्टल बना लिया जाए और नेदर को भी थोड़ा एक्सप्लोर कर लिया जाए। तो हमने जल्दी जल्दी एक नेदर पोर्टल बना लिया। और फाइनली बारी थी नेदर पोर्टल को लिट करने की, तो मैंने नेदर पोर्टल को लाइट अप किया और भाई ये नेदर पोर्टल एक्टिवेट ही नहीं हुआ, मतलब मेरा पोपट बन गया यार, मतलब मैं कुछ भी करता हूँ तो ये सब कुछ फ्लॉप ही हो जाता है। सो उसके बाद भाई ने मेरे से बकेट ले ली और बोला कि वो बनाएगा, तो मैंने उसको दे दिया और भाई वो कितना प्रो जैसा बना रहा था भाई, मतलब मैं ही बहुत बड़ा नूब हूँ यार। सो फाइनली हमारा नेदर पोर्टल हो गया था कंप्लीट एंड then हमने एक्टिवेट कर दिया और अपना नेदर पोर्टल लाइट अप भी हो गया। भाई मतलब मेरा भाई तो प्रो है यार। सो, उसके बाद हम लोग चले गए नेदर में स्पॉन चेक करने के लिए और भाई नेदर में स्पॉन यहाँ पे मतलब इससे खराब वैली अब हो ही नहीं सकती है, मतलब सोल सैंड वैली या सोल सैंड वैली में किसको स्पॉन देते हैं, मतलब ये वैली मुझे इतना ज़्यादा खराब लगती है क्योंकि पहले तो यहाँ पे स्केलेटन स्पॉन होते ही जाते हैं और दूसरी बात कि आपको यहाँ पे इतना स्लो कर दिया जाता है, मतलब कछुआ भी आपसे ज़्यादा तेज चल रहे। सो अब हम क्या कर ही सकते हैं, जो हो गया वो हो गया। तो मैंने यहाँ पे थोड़े बहुत स्केलेटन मारा, अपना गुस्सा निकाला एंड सामने मुझे बहुत सारे ग्रेवल दिख गए, तो थोड़े बहुत ग्रेवल भी कलेक्ट कर लिए। एंड then nether को एक्सप्लोर करने के बाद हम लोग डायरेक्टली चले गए अपने घर। सो फाइनली हम लोग पहुंच गए थे अपने घर और भाई दो विलेज के पास अपने पास बहुत सारे खाने हो गए थे, मतलब खाने की कभी कमी होगी नहीं। सो, हमने सारे फालतू के सामान को अपने चेस्ट में रख दिया और भाई अपना ट्री फार्म भी बहुत बड़ा हो गया था, मतलब सारे ट्री ग्रो हो गए थे, तो मैं जल्दी जल्दी गया और बहुत सारे वुड काट लिए। सो, हमें यहाँ पे वुड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी क्योंकि हमें फ्लेचर के साथ ट्रेड करना था, जिसके लिए भाई बहुत सारे स्टिक चाहिए होंगे और अपने पास स्टिक तो है नहीं, तो ये वुड फार्म कब काम आएगा। लेकिन उससे पहले भाई हमें एक बड़ा सा फार्म चाहिए था जैसे कि हम फार्मर के साथ भी ट्रेड कर पाए। सो वुड करने के बाद डायरेक्टली हम लोग फार्म के ऊपर काम करना स्टार्ट कर दिए।
और फाइनली अपना फूड फार्म हो गया था रेडी। और भाई ये फूड फार्म इतना बड़ा था, मतलब मेरे पास जितने जितने पोटैटो थे, सारे वीट सीड और सारे कैरेट मैंने प्लेस कर दिए, फिर भी ये फुल नहीं हुआ। सो, ये सब करते करते रात हो गई, तो मैं चला गया सोने के लिए। एंड नेक्स्ट डे की सुबह को मैंने एक फ्लेचिंग टेबल बनाया, जैसे कि मैं एक विलेजर को फ्लेचर बना पाऊँ, एंड एक नल्ला विलेजर ढूंढने के लिए चला गया। एंड थोड़ी देर के बाद मुझे एक नल्ला विलेजर दिख भी गया, जिसको मैंने फ्लेचर बना दिया। एंड उसके साथ मैंने बहुत सारे स्टिक्स की ट्रेड की। और हाँ, हमें इतने ज़्यादा एमरल्ड इसलिए चाहिए थे क्योंकि हमें चाहिए था डायमंड आर्मर, जो कि मिलता है आर्मर से, और भाई वो बहुत ज़्यादा एमरल्ड की चार्ज करता है यार। सो, इसलिए मैंने फ्लेचर के साथ ट्रेड कंटिन्यू रखी। एंड बहुत देर ट्रेड करने के बाद हमारे पास थे इतने सारे एमरल्ड्स। सो मैं जल्दी से गया और एक नल्ला विलेजर को आर्मर बना दिया। एंड उसके बाद ट्रेडिंग स्टार्ट कर दी, जैसे कि हमें डायमंड आर्मर मिल सके। एंड then finally बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद हमें वो डायमंड आर्मर दे ही रहा था, और वो भी full set of diamond armour. तो जल्दी जल्दी हमने वो डायमंड आर्मर को ट्रेड कर लिया। एंड then मैंने भाई को उसका डायमंड आर्मर दे दिया और मैंने भी अपना फालतू सा गोल्डन आर्मर फेंक के अपना डायमंड आर्मर पहन लिया। और अब भाई हम लोग नेदर तो क्या मतलब कहीं भी जाने के लिए रेडी थे, क्योंकि हम लोग थे बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड, वो भी इंचेंटेड डायमंड आर्मर के साथ। सो डायमंड आर्मर पहनने के बाद मैं थोड़े बहुत और वुड कलेक्ट करने के लिए चला गया, जैसे कि मैं और फ्लेचर के साथ ट्रेड कर सकूँ। एंड then मैं वुड काट के बाहर आ ही रहा था कि मुझे एक वंडरिंग ट्रेडर दिख गया, जो कि मुझे पंपकिन सीड दे रहा था, कुछ पॉटसोल दे रहे थे। तो मैंने सोचा कि कलेक्ट कर लेने का, तो मैंने कुछ पंपकिन सीड की ट्रेड कर ली, कुछ पॉटसोल की और कुछ मशरूम की भी ट्रेड कर ली। बेचारा पहली बार मैंने वंडरिंग ट्रेडर के साथ कुछ फालतू की ट्रेड की है, मगर मैं उसको छोड़ने नहीं वाला था। ट्रेड करने के बाद आपको तो पता ही है मैं उसके साथ क्या किया। एंड then यहाँ पे काम खत्म करने के बाद रात हो रही थी, तो मैं चला गया सोने के लिए। एंड नेक्स्ट डे की सुबह को अपने पास बहुत सारे पिलेजर्स आ गए थे हमें मारने के लिए, और भाई अपने घर में पिलेजर्स ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, तो हमने पिलेजर्स को मार दिया। बट भाई लगता है कि इनको मारना अच्छा आइडिया नहीं था, क्योंकि उसके जस्ट बाद एक रेड स्टार्ट हो गई। सो हम लोग क्या ही कर सकते हैं, तो हमने वही किया जो एक प्रो प्लेयर करेगा, हम लोग भाग गए। लेकिन वो हमारे विलेजर्स को मार रहे थे और हमारे विलेजर्स को तो हमें प्रोटेक्ट करना ही था। तो एक छोटा सा मॉन्टाज कि कैसे हमने उनको भगाया अपने विलेज से। एंड then finally बहुत ज़्यादा लड़ाई के बाद ये रेड खत्म हो ही गए थे और हम जीत गए, लेकिन सारे विलेजर मर गए। लेकिन कोई बात नहीं गाइस, दो विलेजर को हमने घर में बंद करके रखा था और वो दो विलेजर्स तो सेफ है ना। सो, उसके बाद भाई ने मुझे सारे टोटम दे दिए, क्योंकि सारे टोटम उसी ने कलेक्ट कर लिए थे। तो मैंने तीन रख लिए और उसने तीन रख दिए, और अब तो भाई हम लोग मतलब मर सकते ही नहीं है। और अब हमें चाहिए था एक एक्सपी फार्म, क्योंकि हमें बहुत सारे बोन मिल चाहिए थे, और बोन मिलने का सबसे ईजी तरीका हमने सोचा कि एक एक्सपी फार्म ही हो सकता है। तो हमने बहुत सारे कॉबलस्टोन कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। And then finally enough cobblestone होने के बाद हमने अपने एक्सपी फार्म के ऊपर काम करना स्टार्ट कर दिया।
एंड then finally अपना एक्सपी फार्म हो गया था कंप्लीट। और एज यूजुअल ये बहुत ही ज़्यादा ओपी काम कर रहा था। आप देख सकते हो कितने ज़्यादा यहाँ पे मॉब्स स्पॉन हो गए थे। तो हमने इन मॉब्स को मार दिया और बहुत सारे बोन मिल कलेक्ट किए। और ये बोन मिल था हमारे ट्रीज के लिए, जैसे कि हम लोग जल्दी जल्दी ट्री ग्रो कर पाए और बहुत सारे एमराल्ड की ट्रेड कर पाए। एंड then इसके बाद हमें एक आयरन फार्म भी चाहिए था जिसके लिए बहुत सारे विलेजेस चाहिए होते हैं। तो हमने एक जगह पे बहुत सारे विलेजेस को ट्रैप कर लिया, जैसे कि वो यहाँ पे ब्रीडिंग कर पाए और, और बहुत सारे विलेजेस कर पाए। सो, मैं और भाई उसके अंदर चले गए एंड then भाई ने उस विलेजर को आज़ाद कर दिया एंड मैंने यहाँ पे बहुत सारे बेड प्लेस कर दिए एंड then हमने बहुत सारे उनको खाना भी दे दिया जैसे कि वो ब्रीडिंग कर पाए। एंड जब मैं विलेजर्स को खाना दे रहा था तो भाई आया और भाई वो खाना कलेक्ट करने लगा। मतलब कितना बड़ा नुबड़ा है यार। तो मैंने उसको फटका मारा और फटका मारने के बाद उसको अक्ल आ गई थोड़ी बहुत एंड उसने भी विलेजर को खाना दे दिया। एंड then खाना देने के बाद हम लोग दूर से विलेजर्स को देखने लगे कि वो ब्रीडिंग कर रहे हैं कि नहीं। और यहाँ पे मैं इस प्रोसेस में थोड़ा बहुत बोर हो रहा था तो मैं ये सब करने लगा, मतलब थोड़ा बहुत पागल हो जाता हूँ एक दो बार। सो फाइनली इतनी देर वेट करने के बाद एक नल्ला सा विलेजर आ ही गया था। मतलब हम लोग बहुत ज़्यादा खुश थे और बस दो विलेजर की ज़रूरत थी और हम लोग आयरन फार्म के ऊपर काम करना स्टार्ट कर सकते हैं। सो, हमें लगा कि इनको थोड़ा बहुत और फूड की ज़रूरत होगी तो हम लोग जल्दी जल्दी गए और अपने फूड फार्म पे बहुत सारे फूड कलेक्ट कर लिए। और भाई अपना फूड फार्म इतना बड़ा था, इसको हार्वेस्ट करने में ही हमें दस से बीस मिनट लग गए। मतलब इतना नहीं लगा, मजाक कर रहा हूँ, लेकिन बहुत बड़ा था यार। एंड then finally अपने पास हो गए थे बहुत सारे विलेजर्स। तो सारे विलेजर्स को हम लोग धीरे धीरे बोट से ला रहे थे। तो यहाँ पे तीन विलेजर्स आ गए थे एंड फिर हम लोग गए और दो विलेजर्स को लाने के लिए। सो फाइनली अपने पास हो गए थे पांच विलेजर्स। तो इतना इनफ होगा अपने आयरन फार्म के लिए। तो हम लोग अपने आयरन फार्म के ऊपर काम करना स्टार्ट ही कर रहे थे कि हमें दिख गया एक वैंडरिंग ट्रेडर। सो हमने वंडरिंग ट्रेडर की ट्रेड चेक की और भाई क्या ही ओपी ट्रेड दे रहा था। ये हमें सैंड दे रहा था और सैंड से तो हम लोग ग्लास बना सकते हैं और ग्लास की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो मैंने इसे जितने हो सके सारे सैंड कलेक्ट किए and then finally iron farm के ऊपर काम करना स्टार्ट कर दिया।
एंड फाइनली अपना आयरन फार्म हो गया था कंप्लीट। और यहाँ पे जस्ट एक मिनट हमने ए एफ के किया और आप देख सकते हो यहाँ पे हमें चार आयरन मिल गए। सो ये कंप्लीट करने के बाद हमें एक घर भी चाहिए था, तो हमने अपना घर के ऊपर काम करना भी स्टार्ट कर दिया। एंड then finally अपना घर भी हो गया था कंप्लीट। और कमेंट डाउन करके आप जरूर बताना आप इस घर को टेन में से कितना रेट देना चाहोगे। सो, चलिए मैं आपको हमारा घर दिखा देता हूँ। तो सामने से हमारा घर कुछ ऐसा लगता है और साइड से आप देख सकते हो कि यहाँ पे बहुत सारे फेंस से लगे हुए हैं और बहुत सारे ट्रैप डोर भी है। अंदर जाके ये हमारा चेस्ट रूम है जहाँ पे हमारे सारे सामान रहते हैं और यहाँ पे हम लोग का फर्नेस रूम भी है जहाँ पे हम लोग सारी चीज़ें स्मेल्ट करते हैं। सो, अब तक तो अपना घर बहुत ज़्यादा ओपी है, लेकिन अभी सबसे ओपीएस्ट पार्ट आना बाकी है जो कि अपना बेडरूम, क्योंकि बेडरूम से हमने बहुत ज़्यादा टाइम लगा के बनाया और भाई वो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा पार्ट लगता है। तो ये है अपना ऊपर वाला फ्लोर जहाँ पे अपना बेडरूम, और देख सकते हो भाई बेडरूम कितना ज़्यादा ओपी है। यहाँ पे पेंटिंग है, यहाँ पे बैरल्स है और यहाँ पे एक बालकनी भी है। सो ये बालकनी से आप पूरा नज़ारा देख सकते हो। और उसके बाद मैंने और भाई ने यहाँ पे थोड़ी बहुत बातें की एंड then हम लोग फाइनली चले गए अपने आयरन फार्म में देखने के लिए कितना ज़्यादा आयरन हो चुका है। और आप बिलीव नहीं करोगे यार, थोड़े ही टाइम में कितना ज़्यादा आयरन हो चुका है यहाँ पे। सो, मतलब अपना आयरन फार्म तो बहुत ज़्यादा ओपी काम कर रहा है। सो, उसके बाद मैं जा रहा था घर एंड पीछे से एक ज़ॉम्बी था जो कि मुझे मारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बेचारा खुद ही मर गया। एंड ये सब करते करते फाइनली अपना हो गया था fifty days complete. So in fifty days में हमने बहुत सारा मस्ती की, बहुत सारा एक्सप्लोरेशन किया, बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस किया और बहुत सारे बिल्ड्स भी बनाए। सो, हमें तो ये वीडियो बना के बहुत ज़्यादा मज़ा आया। अगर आपको ये वीडियो देख के मज़ा आया तो प्लीज़ भाई एक लाइक कर देना, कमेंट भी कर देना कि आपको वीडियो कैसा लगा, सब्सक्राइब भी कर देना। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में। और आप ये सब वीडियो भी देख सकते हो, ये सब वीडियो भी बहुत ज़्यादा ओपी है।